सो हेलो एवरीवन, आज हम बात करने वाले हैं मशरूम के बारे में, benefits of eating mushroom. Mushroom खाने से हमें क्या क्या बेनिफिट्स हो सकता है। आपने ये तो मतलब सुना होगा कि मशरूम हेल्थ के लिए बहुत अच्छे रहते हैं, बट आपको डिटेल में नहीं पता होगा वो कैसे कैसे आपके बॉडी पे इफेक्ट डाल सकते हो और कितना बॉडी के लिए अच्छा हो सकता है। प्रोटीन का तो रिच सोर्स होता ही है, जो नॉनवेज खाने वाले होते हैं तो मतलब सॉरी जो वेज खाने वाले होते हैं वो बहुत ज़्यादा प्रेफर करते हैं मशरूम खाना, क्योंकि वो ऐसा उस तरीके से बनाया जाता है, मसालेदार एकदम बहुत टेस्टी सा, मतलब जैसा का चिकन, जैसे चिकन में मसाले वगैरह मिक्स करते हैं वैसा उसमें भी करते हैं, बहुत ही अच्छा उसका डिशेस बनती है। देन हम बात करने वाले हैं कि बेनिफिट्स क्या होते हैं। पहला इसका जो बेनिफिट है वो कैंसर से आ, कैंसर से आपको बचा सकता है, कैंसर आपको होने से बचा सकता है, क्योंकि उसमें ऐसा बहुत सारी ऐसी चीज़ें रहती हैं, जैसे कि उसमें रहते हैं एंटीऑक्सीडेंट और अमीनो एसिड रहता है। इससे क्या होता है कि आपके बॉडी का जो सेलुलर डैमेज है वो स्लो करता है और आपको कैंसर के रिस्क से बता, बचा सकता है। इसका जो दूसरा फ़ायदा है उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। जो दूसरा फ़ायदा है ये लोअर आपका बीपी को बहुत लोअर करता है। इसमें लोअर लेवल ऑफ सोडियम होता है और जब, जब सोडियम लेवल लो होगा तो सोडियम लेवल लो होने से आपका ब्लड प्रेशर भी डिक्रीज होगा, क्योंकि सोडियम अगर बॉडी में जब ज़्यादा हो जाता है तो वो वाटर रिटेन करता है, वाटर रिटेन करने से ब्लड प्रेशर इंक्रीज हो जाता है। तो आपका मशरूम में इतना ज़्यादा लो सोडियम रहता है कि आपका ये ब्लड प्रेशर से भी आपको आराम दिलाता है या ब्लड प्रेशर होने से भी बचाता है। तो जो इसका तीसरा फ़ायदा उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। इसका तीसरा फ़ायदा ये है कि वो रिच इन विटामिन डी रहता है। अब विटामिन डी रिच होने से क्या होता है, विटामिन डी जो रहता है वो कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन को बढ़ा देता है, जिससे कि हमारी बोन्स बहुत ज़्यादा मजबूत होती है। अब मशरूम यूवी लाइट्स के सनलाइट्स में जब आते हैं, प्रेजेंस में आते हैं, तो उसका विटामिन डी कंटेंट बहुत अच्छा हो जाता है। तो अगर कोई मशरूम की खेती वगैरह करता है या आसपास कोई मशरूम है जो आप उगा के खाते हो, तो आप ये कर सकते हो कि उसके, उसको सनलाइट में अच्छा खासा सनलाइट दो, जिससे कि वो विटामिन डी में इनरिच हो जाए। जो और इसका जो चौथा फ़ायदा है उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। जो चौथा फ़ायदा है वो आपकी गट हेल्थ को बहुत अच्छा करता है। अब मशरूम में एक पॉलीसेकेराइड होता है जो कि हमारे, हमारे जो गट में जो बैक्टीरिया, जो बैक्टीरियाज होते हैं, गुड बैक्टीरियाज होते हैं, उनकी ग्रोथ को बढ़ाता है। जब उनकी ग्रोथ बढ़ती है तो हमारा डाइजेशन इससे मतलब बहुत अच्छा हो जाता है। ये पास होकर हमारे गट पे चला जाता है, गट पे जहाँ पे गुड बैक्टीरिया रहता है उनकी ग्रोथ बहुत अच्छी कर देता है, जिससे हमारी गट हेल्थ बहुत अच्छी रहती है, हमारा डाइजेशन भी बहुत बेटर हो जाता है इससे। इसके पांचवें फ़ायदे के बारे में बात कर लेते हैं। जो पांचवा फ़ायदा है इसका कि हमारे वो कोलेस्ट्रॉल लेवल को वो लो करता है। जैसे कि जो इसको एक बहुत अच्छा सब्स्टिट्यूट मान सकते हैं आप रेड मीट का। जो लोग नॉनवेज खाते हैं, रेड मीट वगैरह खाते हैं, तो वो मशरूम खा सकते हैं। ये बहुत अच्छा उसका सब्स्टिट्यूट है, ये वेजिटेरियन सब्स्टिट्यूट है उसका। इसमें कोलेस्ट्रॉल लेवल बहुत लो होता है। मशरूम क्या करता है कि हमारा कोलेस्ट्रॉल का जो प्रोडक्शन है बॉडी में वो लो करवाता है और एब्जॉर्प्शन भी लो करवाता है, जिससे कि कोलेस्ट्रॉल लेवल ओवरऑल कम हो जाता है हमारी बॉडी में। सो जितने भी लोग लो कोलेस्ट्रॉल डाइट में फॉलो कर रहे हैं या फिर देखना चाह रहे हैं उनके लिए बहुत बेटर है। इसका जो छठवां फ़ायदा है हम उसके बारे में बात कर लेते हैं। इसका जो छठवां फ़ायदा है, मशरूम में एक मतलब माइक्रोन्यूट्रिएंट्स होते हैं, जैसे कि सेलेनियम हो गया।
जो कि हमारे सेलुलर डैमेज को लो करता है। इससे हमारा इम्यून सिस्टम पे बहुत बहुत अच्छा इफेक्ट पड़ता है, हमारे इम्यून सिस्टम को अच्छा करता है। और इसमें विटामिन डी के बारे में हम बात कर ही चुके हैं, विटामिन डी के कितने सारे फ़ायदे होते हैं। देन इसमें होता है विटामिन बी सिक्स, जो कि प्रोडक्शन ऑफ आर बढ़ाते हैं। जब आर की प्रोडक्शन बढ़ती है तो हमारा ब्लड फ्लो भी अच्छा होता है, ब्लड फ्लो के थ्रू हमारा जो इम्यून सिस्टम है वो बहुत अच्छा काम कर पाता है। तो ओवरऑल हम देखा जाए तो इससे हमारा इम्यून सिस्टम भी मशरूम खाने से बहुत बेटर हो जाता है। और इसका एक और फ़ायदा है जिसके बारे में रेगुलर बात की जाती है, जो सातवां फ़ायदा हम बोल सकते हैं, ये हमारे ब्रेन का मतलब डैमेज रोकता है। जैसे कि ओल्डर एज पीपल में ब्रेन के फंक्शन स्लो हो जाते हैं और काम ठीक से नहीं करता है या फिर थोड़ा स्लो काम करने लगता है, तो इससे मशरूम खाने से जो, जो रेगुलर मशरूम का कंजप्शन करते हैं तो इससे हमारी ब्रेन हेल्थ भी बहुत अच्छी रहती है और ब्रेन का फंक्शन भी स्लो नहीं होता है, वो मेंटेन रहता है। मशरूम के ये भी फ़ायदे हैं।